हाय दोस्तों, नमस्कार। Welcome to innovative GS knowledge with AKASH. आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं, जैसा कि आपको थंबनेल से ही पता चल गया, G20 के बारे में। सबसे पहले G20 की पृष्ठभूमि को हम देख लेते हैं, यानी कि G20 है क्या, उसके बाद फिर हम देखेंगे G20 का सम्मेलन 2022 वाला। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट कर देते हैं आज का अपना वीडियो। तो सबसे पहले भैया G20 की पृष्ठभूमि या G20 का इतिहास भूगोल सब पहले देख लेते हैं क्या है कैसे है। तो इसे विश्व का बीसवीं बड़ी अर्थव्यवस्थाओं के समूह के तौर पर जाना जाता है, या अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष एवं विश्व बैंक के प्रतिनिधियों सहित European Union एवं उन्नीस देशों का एक अनौपचारिक समूह है। ध्यान रखिएगा, जब बात की जाए अनौपचारिक समूह की तो ये ऑफिशियल नहीं है, है ना, ये लिखित नहीं है, इसका मतलब यही होता है। अगला बात करते हैं, यानी कि अगला इसके अंतर्गत क्या चीज़ें हैं। इसे जी सेवन द्वारा विकसित एवं विकासशील दोनों अर्थव्यवस्थाओं के सहयोग से स्थापित किया गया था। अगर इसके स्थापना की बात करें तो उन्नीस सौ निन्यानवे की स्थापना की गई थी। या विश्व की प्रमुख अर्थव्यवस्थाओं के वित्त मंत्री, ध्यान रखिएगा, वित्त मंत्री और केंद्रीय बैंक के गवर्नरों के बीच एक परामर्श मंच के रूप में स्थापित किया गया था। ध्यान रखने वाली बात यह है यहाँ पे कि यह पहली बात अनऑफिशियल है, है ना, अनौपचारिक है। दूसरी बात क्या है, इसे उन्नीस सौ निन्यानवे में बनाया गया था। किसके द्वारा बनाया गया था? जी सेवन के द्वारा बनाया गया था। इसमें कौन-कौन से देश हैं? विकसित है, विकासशील है, दोनों देशों के बीच का एक कड़ी है, ऐसा समझिएगा आप। या विश्व के प्रमुख अर्थव्यवस्थाओं के, यानी कि ये जो देश हैं इनके वित्त मंत्री शामिल होते हैं, केंद्रीय बैंक के गवर्नर भी शामिल होते हैं, ध्यान रखिएगा, है ना। अगला चलते हैं, इसके उद्देश्य की अगर हम बात करें तो इसका उद्देश्य क्या है? तो भैया इसका उद्देश्य है वैश्विक आर्थिक विकास, यानी कि सभी का विकास हो, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार और वित्तीय बाजारों के लिए मन को बढ़ा देना। कहने का मतलब है कि वित्तीय बाजार को उपलब्ध कराना, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में सुगमता लाना, वैश्विक आर्थिक विकास को सुनिश्चित करना इसका परम उद्देश्य बन जाता है। इसके अतिरिक्त स्पेन को अस्थायी सदस्य के रूप में, गैर सदस्य के रूप में आमंत्रित किया जाता है, जो कि प्रत्येक वर्ष G20 में भाग भी लेता है। ठीक है, किसको? स्पेन को जो है प्रतिवर्ष गैर सदस्य के रूप में आमंत्रित किया जाता है, G20 में भाग लेता है। अगली अगर हम बात करें, यह विश्व का, है ना, मतलब विश्व का कहने का मतलब है कि विश्व के आर्थिक जो है जीडीपी जिसे कहते हैं, सकल घरेलू उत्पाद जिसे कहते हैं, यानी पूरे विश्व का जीडीपी अगर हम निकालेंगे तो उसका पचासी परसेंट है ना, और व्यापार का पचहत्तर परसेंट और जनसंख्या जनसंख्या जो है लगभग साठ परसेंट, यहाँ पे लिखा नहीं है, जनसंख्या जो है साठ से पैंसठ परसेंट तक जो है सम्मिलित होती है। यानी कि जो G20 समूह है इसके जो सदस्य हैं वह सब सदस्यों को मिलाकर अगर हम विश्व के जीडीपी से तो तुलना करें तो कुल विश्व के जीडीपी से यह कितना आता है पचासी परसेंट, व्यापार का आता है पचहत्तर परसेंट और जनसंख्या का आता है पैंसठ परसेंट। ठीक है, तो ये बात जाननी ज़रूरी है। तो इसलिए इसका इम्पोर्टेंस यानी कि महत्वपूर्ण बढ़ जाता है G20 का जो है सम्मेलन में क्या-क्या चीज़ें शामिल हैं। आगे अगर हम बात करें इसके कार्यों की, यानी कि यह कार्य क्या-क्या करता है, ठीक है, इसके अगर हम कार्य की बात करें तो कौन-कौन से इसके प्रमुख कार्य हैं। तो भैया इसके कार्य दो भागों में बटे होते हैं, दो ट्रैक्स में जिसे कहते हैं, यानी दो भाग का मतलब हो गया दो ट्रैक्स में बटे होते हैं। यहाँ पे एक शेरपा ट्रैक्स है, दूसरा है फाइनेंस ट्रैक, है ना, यानी कि दो भागों में बटे होते हैं। एक जो है कमेटी होती है तो उसी को हम कहते हैं शेरपा ट्रैक और दूसरा होता है फाइनेंस ट्रैक। दो महत्वपूर्ण अंग होते हैं, ऐसा समझिएगा आप, ठीक है। तो शेरपा ट्रैक क्या कहता है, या राजनीतिक जुड़ाव, भ्रष्टाचार का विरोध, विकास, ऊर्जा आदि जैसे व्यापक मुद्दों पर ध्यान केंद्रित करता है, यानी कि इन सब विषयों पर यह काम करता है शेरपा ट्रैक्स, ठीक है। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि G20 में कार्य करने के उद्देश्य से बनाए गए दो प्रमुख पार्ट कौन से हैं या दो प्रमुख निकाय कौन से हैं, तो शेरपा ट्रैक और फाइनेंस ट्रैक। या ऐसा कर देगा कि निम्नलिखित में से G20 के संदर्भ में कौन से दो कथन सत्य हैं या असत्य हैं, ठीक है। तो शेरपा ट्रैक जो है G20 का भाग है, फाइनेंस भी, फाइनेंस ट्रैक भी G20 का भाग है, जो कि कार्यों को करने में सुगमता प्रदान करना इसका उद्देश्य होता है। फाइनेंस ट्रैक क्या करता है, G20 समूह के वित्त मंत्रियों तथा केंद्रीय बैंक के गवर्नरों और उनके प्रतिनिधियों के साथ सभी बैठकों में वित्तीय विनियमन, राजकोषीय मुद्दों एवं मुद्रा पर ध्यान केंद्रित करता है। इसके नाम से ही स्पष्ट है कि फाइनेंस यानी कि वित्त से संबंधित जितने भी काम होंगे सब फाइनेंस ट्रैक करेगा। शेरपा ट्रैक क्या करेगा, राजनीतिक, यानी कि आप ऐसे समझिएगा शेरपा ट्रैक पॉलिटिकल है, फाइनेंस ट्रैक क्या है, फाइनेंस से संबंधित या वित्त से संबंधित है। अब इसके हम संरचना की बात कर लेते हैं कि इसकी संरचना क्या है, कैसे है। संरचना का मतलब इसमें कौन-कौन से लोग कैसे कैसे शामिल होते हैं या इसका मुख्यालय क्या है। तो इसका कोई भी, भी अस्थायी सचिवालय या मुख्यालय नहीं होता है। इसका ध्यान रखिएगा, आपसे ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं प्री में, यानी कि यूपीएससी के प्री में या जो है किसी भी लोक सेवा आयोग के राज्य सेवा आयोग के क्वेश्चन में कि G20 के संदर्भ में किसी भी संस्था का नाम देकर पूछेगा, इसके संदर्भ में निम्नलिखित कथन में से सही विकल्प का चयन करें, कथनों को पढ़कर, है ना। तो G20 के संदर्भ में कौन-कौन से कथन सत्य हैं या असत्य हैं। तो पहला आपने देखा कि या इसका कोई भी अनौपचारिक है, है ना, कोई औपचारिक बैठक नहीं होती, अनौपचारिक है, अनऑफिशियल है। दूसरी क्या चीज़ है, इसके दो ट्रैक्स होते हैं, यानी कि काम करने के दो लोग होते हैं, दो पार्ट होते हैं, दो निकाय होते हैं। दूसरी चीज़ आपने देखा, इसका कोई अस्थायी सचिवालय या मुख्यालय नहीं होता। जैसे कि आपने देखा होगा हर समय जो है किसी न किसी इंस्टीट्यूट, मतलब हाँ, सभी इंस्टीट्यूशन का कोई ना कोई मुख्यालय, कोई ना कोई सचिवालय होता है, लेकिन इसका कोई सचिवालय या मुख्यालय नहीं है। अगर हम अध्यक्ष की बात करें तो भाई अध्यक्ष जो होते हैं वो सदस्य देशों के बीच वार्षिक तौर पर एक प्रक्रिया के तहत रोटेट होते रहते हैं। जैसे कि मान लीजिए इस समय कोई और देश है, तो जैसे कि इस समय आपने देखा कि Indonesia था ना, बाली में हुआ इसका सम्मेलन, तो Indonesia हुआ, फिर उसके बाद कोई और होगा, फिर उसके बाद कोई और होगा, फिर उसके बाद कोई और होगा, मतलब इस तरीके से रोटेट होता रहता है, गोल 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 घूमता रहता है। तो इसलिए इसका कोई सचिवालय नहीं है, कोई मुख्यालय नहीं है। अगर प्रत्येक वर्ष जो है अध्यक्ष पद के ग्रहण करने वाले सदस्यों की बात करें तो पिछले एवं आगामी वर्ष के अध्यक्ष देश के साथ समन्वय स्थापित करके कार्य करना होता है ना। G20 क्या करता है, प्रत्येक वर्ष अध्यक्ष पद ग्रहण करने वाला जो सदस्य देश होता है, पिछला यानी कि जो अभी पहले किया था और जो आगे करने वाला है, ठीक है, तो जो वर्तमान सदस्य होता है, इन्हीं दो देशों के बीच यानी कि समन्वय स्थापित करके वर्तमान की समिट को अंजाम देना होता है। इस प्रक्रिया को सामूहिक रूप से ट्रोइका कहते हैं। ध्यान रखिएगा, ट्रोइका आपसे पूछ लेगा ट्रोइका क्या है या किस किस संस्था से संबंधित है, तो ध्यान रखिएगा ट्रोइका क्या है भैया, कि जैसे कि G20 है तो G20 की जो पिछली बैठक हुई और जो आगामी बैठक होने वाली है, जैसे कि अगर हम एग्जांपल की बात करें तो जो पिछली बैठक हुई, पिछली बैठक कौन सी हुई इस समय, जैसे कि हम बात कर लें Indonesia, तो यहाँ पे Indonesia हो जाएगा, ठीक है। अगला कौन सा होने वाला है, तो अगला होने वाला है शायद ग्रीक, Brazil कुछ होने वाला है ना। जैसे मान लें अगर हम Brazil की बात कर लें, हाँ शायद Brazil ही है, अगर हम Brazil की बात कर लें तो Indonesia और Brazil हो गया। और 2023 में, 2000 अगर हम 23 की बात करें तो 2023 में भारत को इसकी अध्यक्षता मिली है। तो अब भारत क्या करेगा, Indonesia और Brazil के साथ समन्वय स्थापित करके 2023 का अपना जो अध्यक्षता है उसको आगे बढ़ाएगा। क्यों? क्योंकि जो Indonesia है ये पहले कर चुका है और Brazil अभी करने वाला है, तो इससे यह कुछ सीखेगा। कौन सीखेगा? भारत सीखेगा। और भारत से कौन सीखेगा? Brazil सीखेगा। तो इसके अध्यक्षता में यानी कि इसके क्रियान्वयन में, इसके सिस्टम में कोई गलती ना हो, इसलिए यह जो है ट्रोइका बनाया गया है, ताकि सभी देश समन्वय से, सहभागिता से आगे बढ़ सकें। ठीक है, इतनी बातें हमको लगता है आपको समझ में आ गई होंगी। तो भैया सबसे पहले आपने क्या देखा कि इसका कहीं कोई मुख्यालय नहीं है या अनौपचारिक संस्था है, और इसके दो ट्रैक हैं, यानी काम करने के लिए या कार्य करने के लिए, एक है शेरपा, दूसरा है फाइनेंस ट्रैक, और यह जो है कोई मुख्यालय या सचिवालय नहीं है। ट्रोइका है, ट्रोइका क्या है ये आपने देख लिया। चलिए अब आगे चलते हैं G20 के बारे में और क्या-क्या चीज़ें हमें जाननी ज़रूरी है। तो एक मिनट इसको हम इरेज कर देते हैं।
और क्या जानना यहाँ पे है, हाँ ठीक है। समूह का जो अध्यक्ष होता है अन्य सदस्यों के साथ परामर्श करके G20 एजेंडा को लागू करने और वैश्विक अर्थव्यवस्था के विकास हेतु उत्तरदायी होता है। इस फोरम की बैठक हर साल होती है, ध्यान रखिएगा। यही सारी चीज़ें संदर्भ के तहत पूछा जा सकता है कि G20 के संदर्भ में कौन से कथन सत्य हैं या असत्य हैं। तो जैसा कि आपको पहले बताया गया कि इसका एजेंडा क्या है, तो उसी एजेंडा को लागू करने का काम जो है G20 के सदस्यों के द्वारा किया जाता है। और दूसरी बात क्या है कि इसकी बैठक हर साल होती है, ठीक है। तो इतनी बातें हो गई। चलिए आगे चलते हैं, आगे चलते हैं और देखते हैं अभी हाल ही में, अच्छा एक पॉइंट छूटा हुआ है यहाँ पे, G20 के राष्ट्राध्यक्षों और सरकार के प्रमुखों की भागीदारी वाले पहले वार्षिक यानी कि G20 का पहला शिखर सम्मेलन 2008 में वाशिंगटन में किया गया था। ध्यान रखिएगा G20 का पहला वार्षिक सम्मेलन वाशिंगटन में किया गया था, ठीक है। अच्छा आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा वाशिंगटन कहाँ पर है, क्या किसकी राजधानी है। 2021 के शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता इटली के पास थी। ध्यान रखिएगा 2021 का शिखर सम्मेलन किसके पास था? इटली के पास था। 2021 के G20 लीडर समिट की थीम, अगर हम 2021 का G20 का थीम की बात करें तो पीपल प्लेनेट और प्रॉस्पेरिटी थी, ठीक है, यानी कि लोग, ग्रह और समानता थी, है ना। तो ये हो गया अभी तक का इसका इतिहास और भूगोल। अब हम बात कर लेते हैं इस समय का, किसका भैया, इस समय की हम बात कर लेते हैं। तो अभी हाल ही में G20 का सत्रहवां वार्षिक शिखर सम्मेलन हुआ है। कहाँ पर हुआ? Indonesia के बाली में हुआ है, ठीक है। जिसके थीम की अगर हम बात करें तो रिकवर टुगेदर रिकवर स्ट्रॉन्गर, इसकी थीम है, ध्यान रखिएगा। 2022 के G20 का सत्रहवां शिखर सम्मेलन हुआ है। कहाँ पर हुआ? Indonesia में हुआ। Indonesia में कहाँ पर हुआ? बाली में हुआ है। और यहाँ बाली में ध्यान रखिएगा, यह बाली और भारत के बीच में संबंधों को प्रगाढ़ता प्रदान करने के लिए एक माइल स्टोन का भी काम करेगा। अच्छा, आप लोग अगर यहाँ पे कमेंट करेंगे तो हम बाली या फिर आईआर जैसे कहते हैं हम, यानी कि तमाम देशों के साथ जो है इंटर, इंटरनेशनल रिलेशनशिप को लेकर भी हम वीडियो बना देंगे। तो बाली में और ये भारत में इनके बीच जो है अंतर्राष्ट्रीय संबंध कैसे स्थापित होते हैं या कैसे स्थापित किए गए हैं, पारंपरिक जो है संबंध कैसे रहे हैं, आने वाला संबंध कैसे होगा, क्या होगा, ये सारी की सारी चीज़ें अगर आप जानना चाहते हैं तो नेक्स्ट वीडियो में हम आपको बता देंगे, कमेंट जरूर कीजिएगा। तो बाली में जो है हुआ है, क्या हुआ है? G20 हुआ है। बाली कहाँ पर है? Indonesia में। और कमेंट करके ये भी आप बताइएगा Indonesia की राजधानी कहाँ है और Indonesia विश्व के मैप में किस साइड में पड़ता है। अगर हम बात करें उत्तर या पश्चिम, पूरब, दक्षिण, किस साइड में पड़ता है ये जरूर करिएगा, ठीक है। तो इतनी बात हो गई। आगे देखते हैं अभी जो G20 का सम्मेलन हुआ है ये हुआ है सत्रहवां, ठीक है। तो अब ध्यान रखिएगा, अगला जो सम्मेलन होगा वो कहाँ पर होगा? वो होगा भैया भारत में होगा। G20 का अगला सम्मेलन कहाँ होगा? भारत में होगा, जो कि अठारहवां होगा। कौन सा होगा? अठारहवां शिखर सम्मेलन कहाँ पर होगा? भारत में होगा, ध्यान रखिएगा 2023 में, ठीक है। तो अब यहाँ पर भी देखिए ट्रोइका वाला आ गया, 2023 में कहाँ पर होगा? भारत में होगा। तो यहाँ से इतनी ही चीज़ें, अगर आप लोग और भी जी चीज़ें G20 के बारे में जानना चाहते हैं यूपीएससी के हिसाब से कि यूपीएससी में कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे कि अगर हम बात करें कि क्या परिणाम रहे हैं, जैसे शिखर सम्मेलन के कौन-कौन से चीज़ों पर या कौन-कौन विषयों पर जो है विचार विमर्श किया गया है, जैसे कि रूसी आक्रमण जो आक्रमण हुआ है उसकी निंदा की गई है, पहला चीज़ ये है। दूसरी चीज़ है वैश्विक अर्थव्यवस्था पर भी फोकस किया गया है, खाद्य सुरक्षा को लेकर बातें की गई हैं, डिजिटल परिवर्तन को लेकर बातें की गई हैं, स्वास्थ्य को लेकर बातें की गई हैं, गरीबी को लेकर बातें की गई हैं। यानी कि ये कुछ प्रमुख जो है मुद्दे रहे उन, उनके ऊपर लेकर बात की गई है G20 में ना। तो ये सारे प्रमुख मुद्दे रहे हैं। जलवायु उलवायु को लेकर, ग्लोबल वार्मिंग को लेकर, ग्लोबल वार्मिंग में जो है विकसित देश का क्या जो है अपना टारगेट है या विकसित देश का अपना क्या एक्शन है, विकासशील देशों का अपना क्या एक्शन है, तो इन सब चीज़ों पर बहस और बातें की गई, उनके परिणाम आए हैं। और अगर ये सारी की सारी चीज़ें आपको समझना है, जानना है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, उस पर हम वीडियो बना देंगे। और अभी का जो आपको ज़रूरी है जानने के लिए उतना हमने आपको बता दिया, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद भी आया होगा और आगे भी पसंद आएगा। जैसा कि हमने कम्युनिटी पोस्ट में पोस्ट किया था कि भाई किसको क्या चाहिए, यानी कि हमने वहाँ पे डाला था कि भाई आ, आप लोग किन कौन कौन से वीडियो देखना चाहते हैं। वहाँ पे हिस्ट्री था, ज्योग्राफी था और करंट अफेयर था। तो सबसे ज़्यादा बड़े <laughs> जो है उसकी बात है, मतलब सरप्राइज़ की बात है, सबसे ज़्यादा जियोग्राफी की बात आई थी वहाँ पर, है ना। तो हमने ज्योग्राफी को सबसे पहले उठाया। तो आपको, अरे भाई चल क्यों नहीं रहा है, तो आपको आज सबसे पहले जो है वीडियो मिलेगा ज्योग्राफी का, है ना, फिर मिलेगा आपको करंट अफेयर्स का और फिर मिलेगा हिस्ट्री का, ठीक है। तो क्योंकि ज्योग्राफी और हिस्ट्री इन दो मतलब पार्ट पर या सब्जेक्ट पर सबसे ज़्यादा लोगों का वोटिंग रहा है, तो इसलिए हमने तीनों को जो है कवर किया, ज्योग्राफी भी हो और करंट को भी और हिस्ट्री को भी। हिस्ट्री का हो सकता है आज नहीं, कल आपको वीडियो मिल जाए, क्योंकि आज थोड़ी सी प्रॉब्लम है। Join me for all video PDF के लिए हमें आप ज्वाइन कर सकते हैं। किसको ज्वाइन कर सकते हैं? टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। उसका लोगो भी ठीक यही लोगो है जो यूट्यूब का है। हमारी वेबसाइट भी है W W dot new current article dot blogspot dot com के नाम से, या फिर आप टेलीग्राम में सर्च भी कर सकते हैं Innovative G S knowledge के नाम से, तो इस तरीके का आप लोग को लोगो मिल जाएगा। Like share comment and subscribe जरूर कीजिएगा। फिर वाची मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।